सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी को gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बेनिफिशियल साबित होने वाला है, क्योंकि ये वीडियो देखने के बाद आपको थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। जी हाँ, आपके फ़ायदे के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीडियो बनाया हूँ और आप इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा, ज़रूर, क्योंकि ये आपको भी फ़ायदा होने वाला है और आप अपने दोस्तों में जब शेयर करेंगे तो उनको भी फ़ायदा होने वाला है। देखिए, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं ना जो क्लास टेंथ के हो, ट्वेल्थ के हो, वो एग्ज़ाम दे करके, जो गांव देहात के रहने वाले विद्यार्थी हैं, हालांकि जो शहर में पढ़ने वाले हैं उनको तो मतलब टीचर के द्वारा या फिर मान के चलिए कि किसी ना किसी सर्किल में रहने वाले दोस्तों से तो ये बात पता चल ही जाती है कि टेंथ एंड ट्वेल्थ के एग्ज़ाम देने के बाद जो आयोग के द्वारा, जो सरकार के द्वारा जो दस हज़ार और पच्चीस हज़ार रुपये के जो प्रोत्साहन राशि दी जाती है विद्यार्थियों को, ये तो सर्किल में रहने वाले दोस्तों से या फिर टीचर के द्वारा पता चल ही जाता है। लेकिन जो गांव देहात में रहने वाले स्टूडेंट होते हैं ना, वो समझिए तो थोड़ा सा उनके लिए मुश्किल हो जाता है। एक्चुअली होता क्या है ना कि क्लास टेंथ में और ट्वेल्थ में पढ़ने वाले विद्यार्थी जिस कोचिंग में पढ़ते हैं और जिस टीचर से इंटरकनेक्ट होते हैं ना, वो पढ़ने के बाद मान के चलिए उनका कोर्स कंप्लीट हो जाता है और जाते हैं एग्जाम देने के लिए। एग्जाम देने के बाद वो दूसरे फिर कॉलेज में चले जाते हैं या मैट्रिक वाले किसी कॉलेज में जा करके एडमिशन करा करके फिर दूसरे जगह पढ़ने लगते हैं। फिर वो पहले वाले टीचर के पास जो पढ़ रहे होते हैं ना, वो उनसे मान के चलिए कि कंटेक्ट खत्म हो जाता है। तो होता ये है ना कि वो गांव देहात में रहने वाले जो विद्यार्थी होते हैं ना, वो टेंथ के बाद ट्वेल्थ में जो एडमिशन करा लेते हैं या नहीं भी कराते हैं, या ट्वेल्थ क्लास वाले विद्यार्थी ट्वेल्थ क्लास करने के बाद मतलब मान के चलिए कि उनका रिजल्ट हो गया, फिर वो यूनिवर्सिटी में जब एडमिशन कराते हैं ना, तो हो जाता है ये कि जहाँ पढ़ते हैं वहाँ से तो इन्फॉर्मेशन मिल गई तब तो बहुत बढ़िया, लेकिन नहीं इन्फॉर्मेशन मिलती है तो बहुत ज़्यादा चिंता का विषय बन जाता है कि जो टेंथ के बाद ट्वेल्थ के बाद जो प्रोत्साहन राशि मिलेगा उसका डेट कब तक आएगा, उसका फॉर्म भरने की प्रक्रिया क्या है, उसकी क्या प्रोसेस है, किस तरीके से हमको पैसा मिलेगा। तो आज के इस वीडियो में हम ये सारी चीज़ें बताने वाले हैं। हालांकि आयोग ने एक बार डेट दिया था आप सभी टेंथ और ट्वेल्थ वाले विद्यार्थियों को प्रोत्साहन योजना, यानी जो पैसा है वो देने के लिए ऑलरेडी उसका फॉर्म अप्लाई करने का डेट निकाला था। ऑलरेडी बोला था कि आप 15 अप्रैल से लेकर के 15 मई तक आप आवेदन कर सकते हैं और आपको मई के बाद पैसे आपके खाते में चले जाएंगे। लेकिन होता यह है कि कुछ विद्यार्थियों को पता चलता है और कुछ विद्यार्थियों को नहीं पता चलता है। आज ये हुआ है कि बहुत सारे विद्यार्थी पास होने के बाद भी वो इस प्रोत्साहन योजना के तहत वो अपना फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाए हैं, तो आयोग ने फिर से एक बार नया डेट जारी किया है। आज इसी के बारे में हम पूरा विस्तृत जानकारी आपको देना चाहेंगे। देखिए, बिहार बोर्ड Latest news ये बहुत ही खास और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बस बारीकी से समझिएगा। अभी भी डेट है जो टेंथ एंड ट्वेल्व वाले विद्यार्थी दस हज़ार और पच्चीस हज़ार रुपये का मतलब लाभ नहीं उठा पाए हैं तो उसका डेट आगे बढ़ा दिया गया। देखिए, सबसे पहला बात कि मैट्रिक और इंटर वाले जो विद्यार्थी हैं ना, तो मैट्रिक वाले विद्यार्थी को दस हज़ार मिलता है और इंटर वाले मेल स्टूडेंट को मान के चलिए पंद्रह हज़ार मिलता है और दस हज़ार एक्स्ट्रा बढ़ा करके लड़कियों को मिलता है, मतलब टोटल मिला करके लड़की को पच्चीस हज़ार मिलता है। समझिएगा इस बात को। तो मैट्रिक में दस हज़ार और इंटर में पच्चीस हज़ार मिलता है। पहले जो डेट जारी हुआ था ना वो पंद्रह अप्रैल से पंद्रह मई तक। अब हमने थोड़ी देर पहले इसी के बारे में डिस्कस किया था कि जब डेट जारी होता है ना तो बहुत सारे स्टूडेंट को पता चलता है और बहुत सारे स्टूडेंट को पता नहीं चलता है। मतलब कि जो गांव देहात के रहने वाले स्टूडेंट होते हैं ना वो थोड़ा सा न्यूज़ से परे होते हैं। दोस्त जो पहले वाले सर्किल थी उन सर्किल से थोड़ा सा कंटेक्ट खत्म हो जाता है। जिस शिक्षक के पास वो पढ़ रहा होता है ना उन शिक्षक से कंटेक्ट खत्म हो जाता है। और फिर क्या होता है ना कि वो घर पर बैठ जाता है या फिर आगे की पढ़ाई भी करता है तो फिर किसी काम में व्यस्त हो जाता है। उसी बीच मान के चलिए कि डेट जब आता है ना तो वो नहीं जान पाता है, जिसके कारण वो इस योजना का लाभ नहीं उठा पाता है। तो आयोग ने जारी किया था सबसे पहले 15 अप्रैल से लेकर के 15 मई तक आपको इस प्रोत्साहन योजना का लाभ उठाने का डेट जारी किया था, 15 अप्रैल से 15 मई तक। लेकिन क्या हुआ कि देखा कि इतने सारे विद्यार्थी जो टेंथ एंड ट्वेल्थ में पास कर गए उनमें से आधा ही स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर पाए हैं, पैसा उठाने का लाभ के लिए मतलब फॉर्म को अप्लाई कर पाए, और आधा स्टूडेंट तो ऐसे ही बचा हुआ है। आखिर बात क्या है? तो आयोग को ये बात समझ में आई कि हो सकता है कि कुछ ऐसे विद्यार्थी हैं जो गांव देहात में रहने वाले हैं उनको ये बात पता नहीं होगी। तो उन्होंने क्या किया, डेट आगे बढ़ा करके, ये बहुत खुशी वाली बात है, ये आगे बढ़ा करके 31 मई तक, जी हाँ 31 मई, आज 23 तारीख है ना, मैं वीडियो आज बना रहा हूँ और आपके बीच शेयर कर रहा हूँ, आज 23 मई है। सोचिए कि अभी भी बहुत डेट है, 31 मई तक last date कर दिया गया। हो सकता है अब इसके बाद कहीं मतलब डेट आगे ना बढ़े, तो इसलिए जितने भी विद्यार्थी हैं आप, चाहे टेंथ हो चाहे ट्वेल्व, हालांकि टेंथ एंड ट्वेल्व दोनों के लिए 15 अप्रैल से 15 मई तक मतलब फॉर्म भरने का डेट आया था प्रोत्साहन योजना के लाभ उठाने के लिए। लेकिन क्या हुआ कि अब इसको डेट आगे बढ़ा करके 31 मई तक कर दिया गया। कितना? 31 मई तक, यानी इस महीने के, इस महीने के लास्ट तक कर दिया गया है। जो भी विद्यार्थी हैं जो इस फॉर्म को नहीं भरे हैं, जा करके फॉर्म भर दें। हालांकि फॉर्म भरने की प्रोसेस को मैं बताऊंगा, आप अपने से कर सकते हैं तो कीजिएगा, नहीं कर सकते हैं तो साइबर कैफे पर जाइएगा। साइबर पर बैठे हुए जो भी व्यक्ति होते हैं ना, जो कंप्यूटर एक्सपर्ट होते हैं ना, तो वहाँ पर जा करके आप फॉर्म को भरवा लीजिएगा, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। जो भी कुछ मान के चलिए उसका चार्ज लेंगे 20, 30, 40, 50 जो भी लेंगे वो उनको दे दीजिएगा और सही तरीके से फॉर्म भरवा लीजिएगा और सरकार के द्वारा दी गई प्रोत्साहन राशि का लाभ उठा लीजिएगा। क्योंकि ऐसे छोड़ देने से क्या फ़ायदा, मान के चलिए पैसे कुछ आएंगे तो आपके आगे की पढ़ाई के लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होगा, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल साबित होगा। सुनिएगा, डेट आगे बढ़ा करके कब तक कर दिया गया है? 31 मई तक कर दिया गया है। अब सोचिए कि क्या आपको लगता है कि सिर्फ आप इस बात को जान करके और दूसरे को नहीं बताएंगे तो इससे आपको मतलब फ़ायदा होने वाला नहीं। अगर आप भी जान गए और अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर करें और वो भी जान जाता है तो समझिए कि उसका भी भला होगा और आपका भी। ऐसा थोड़ी ना है कि आपको पैसा मिल जाएगा, पैसा बहुत कम है और सरकार कुछ ही बच्चों को बांटने के लिए मतलब ये पोर्टल खोली हुई है और आप जान गए धीरे से और आप अप्लाई कर दिए, आपको पैसा मिल गया और दूसरे को नहीं होता है ऐसा। जिस तरीके से ये धूप है ना, धूप जो प्रकृति का बनाया हुआ जो धूप सनलाइट है ना, आप निकल करके जिस तरीके से विटामिन डी लेते हैं कमी नहीं होता है, उस तरीके से आपके दोस्त भी निकल करके चाहे कितनी भी संख्या में कितनी भी तादाद में निकल करके इस सनलाइट का विटामिन डी का जितना चाहे फ़ायदा उठा सकते हैं। उसी तरीके से सरकार ने जो ऑफर प्रदान किया है आप सभी विद्यार्थियों के बीच कि जो भी विद्यार्थी पास हो गए हैं, जो भी फर्स्ट डिवीज़न आ गए हैं, जो भी माने फर्स्ट डिवीज़न और सेकेंड डिवीज़न की कैटेगरी में आ गए, उनको मैं प्रोत्साहन राशि बांटने के लिए तैयार हूं। जो भी रकम सरकार ने लागू किया है, जो भी आपके प्रोत्साहन के तौर पर जो भी पैसे दे रहे हैं ना, ये आपको या पास ऐसे कई विद्यार्थी जो माने उत्तीर्ण हो चुके हैं, जो मैट्रिक इंटर में पास कर चुके हैं, वो इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। ना तेरा घाटा ना मेरा घाटा, समझ रहे हैं ना, सबका फायदा होने वाला है। जो भी पास कर गया उसको सरकार दे रही है और इसका, इस योजना का लाभ आपको उठाना है। अब बात करेंगे कि ऑनलाइन करने के लिए जो डेट 31 मई तक बढ़ा दिया गया है, तो आप कहेंगे कि सर थोड़ा सा इसका कुछ प्रोसेस बता दीजिए, हम अपने से भी कोशिश करेंगे। देखिए अगर आपसे हो जाने वाला है तो कीजिएगा, नहीं होने वाला होगा तो आप साइबर कैफे चले जाइएगा। देखिए हालांकि मैं बता दे रहा हूँ, सबसे पहले क्या करना है कि Medhasoft dot B I H dot N I C dot in पर जाइएगा और वहाँ पर क्या होगा ना कि जो मेनू खुलेगा, ठीक है ना, उसमें मैट्रिक, देखिए जो मेनू खुलेगा ना उस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है ना। मान के चलिए कि Medhasoft dot B I H dot N I C dot in लिखेंगे ना तो एक मेनू खुलेगा जिसमें आ, आपका इसमें मैट्रिक प्रोत्साहन, कन्या उत्थान और एस सी एस टी मेधावृत्ति, ये तीन कॉलम खुलेगा, यानी एक दो तीन, ठीक है ना। जैसे ही ये मान के चलिए कि इस वेबसाइट को विजिट कीजिएगा ना तो तीन ऑप्शन खुलेंगे, ठीक है ना। जब इस ऑप्शन को देखिएगा तो मैट्रिक प्रोत्साहन, कन्या उत्थान और एस सी एस टी मेधावृत्ति दिया रहेगा, यानी तीन कॉलम रहेगा। और इन तीन कॉलम में आप जिस माने प्रोत्साहन योजना के विद्यार्थी हैं आप उस पर क्लिक करेंगे। मान के चले मैट्रिक है तो मैट्रिक पर क्लिक कीजिए, कन्या उत्थान के लिए है तो कन्या उत्थान, और एस सी एस टी मेधावृत्ति के लिए है तो एस सी एस टी के लिए आप जाएंगे। अच्छा देखिए, जब ये आप क्लिक करेंगे ना कन्या उत्थान पर, मान के चलिए चलेंगे या मैट्रिक पर ही, तो कन्या उत्थान के मन मन इधर ना उधर, मैं बीच वाला को ही समझा दे रहा हूँ। कन्या उत्थान पर अगर आप क्लिक करते हैं तो कुछ फर्दर इंफॉर्मेशन आपसे मांगेगा, जैसे कि नाम मांगेगा, आधार मांगेगा और रजिस्ट्रेशन नंबर, जैसे कि जो आपका बिहार बोर्ड से रजिस्ट्रेशन मिला होगा कार्ड, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर, ई वगैरह, मतलब जो भी अदर क्लास एन जो भी मांगेगा, आप तो पढ़े लिखे हैं, जो साइबर वाले मांगेंगे वो दे सकते हैं, या अपने से खुद से भर रहे हैं तो उसमें देख लीजिएगा कि क्या क्या मांग रहा है, वो भर दीजिएगा। नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे तो सर्टिफिकेट और आधार, मतलब नेक्स्ट एक और प्रोसेस होगा जिसमें सर्टिफिकेट और आधार कार्ड और भी जो कुछ भी मांगेगा उसमें डाउनलोड करना होगा। अब अगला प्रोसेस क्या होगा कि जब आप सबमिट करेंगे तो मोबाइल नंबर पर आपका ओटीपी आएगा। मोबाइल नंबर या ईमेल जो दिए रहेंगे उस पर ओटीपी आएगा। ओटीपी का सत्यापन करने के बाद क्या होगा कि 24 से 7 दिनों के बीच रजिस्ट्रेशन नंबर, वो अपने तरफ से एक रजिस्ट्रेशन नंबर देगा और पासवर्ड देगा, आपके मोबाइल के मैसेज पर या ईमेल पर आ जाएगा। ईमेल या मोबाइल नंबर पर रजिस्ट्रेशन मैसेज आपको मिलेगा। 24 से 7 दिनों के बीच, यानी 24 घंटों, यानी 24 घंटों से लेकर के, यानी एक दिन से लेकर 7 दिन के बीच में आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड प्राप्त होगा। वो रजिस्ट्रेशन नंबर नेक्स्ट, अब आगे क्या प्रोसेस करना है तो लॉगिन करना है। क्या चीज़, फिर इसी को, इसी वेबसाइट को विजिट कीजिएगा और लॉगिन का ऑप्शन आएगा, उसमें लॉगिन करना होगा। लॉगिन के बाद कुछ इंफॉर्मेशन मांगेगा, ठीक है ना। इंफॉर्मेशन में क्या क्या मांगेगा, मान के चलिए कि अब लॉगिन करने के लिए क्या क्या होगा, रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे लॉगिन, और बोलेगा कि पासवर्ड दीजिए, तो पासवर्ड आपके ऑलरेडी मिला हुआ है तो पासवर्ड भी डाल देंगे। जब डालेंगे ना लॉगिन के बाद, माने जो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालेंगे तो उसमें भी कुछ इंफॉर्मेशन मांगेगा, हो सकता है मांगेगा, और मांगने के बाद अगर नहीं भी मांगता है तो हो सकता है कि कुछ डेटा चेंज हुआ होगा, कुछ सिस्टम चेंज हुआ होगा, तो अगर सबमिट का डायरेक्ट ऑप्शन आएगा तो सबमिट कर दीजिएगा, या कुछ इंफॉर्मेशन मांगते हुए अगर सबमिट का ऑप्शन देगा तो ऑप्शन सबमिट को दबा करके इंफॉर्मेशन भरने के बाद सबमिट बटन दबाइएगा, फिर आपके सत्यापन के बाद आपके खाते में पैसा पहुंच जाएगी। तो था ना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बेनिफिशियल न्यूज़। तो ये बिहार बोर्ड ने आप सभी के लिए इतना कुछ कर रहा है ना, तो आप एकदम जो है ना पूरा चौकन्ना हो जाइए, आगे की पढ़ाई करने के लिए काफ़ी मजबूत बन जाइए, ठीक है ना। और आप जो है ना इस वीडियो को अपने तक ही नहीं दोस्तों में भी जरूर शेयर कर दीजिए, ताकि इसका फ़ायदा सिर्फ आप नहीं आपके दोस्त और आपके और लोग भी इसका फ़ायदा उठा सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।